सब्सक्राइब कीजिए हमारी चानल को और बेल आइकॉन को दबाईए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहेले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों आप देख रहे है सीको न्यूज यूट्यूब चैनल भारत और श्री लंका के बिच चल रहा दूसरा वंडे माच में भारत अची स्थेती में था फिर भी मुसीबत में आ गया है भारत ने केवल 12 रनों में 6 विकेट्स कवा दिये है भारत की तरफ से शिखर धवन और रोहिद शर्मा ने बहतरीन पारी खेली थी पर जब रोहिद शर्मा आउठ हुए तब से भारत ने केवल 12 रन बनाये है और 6 विकेट्स को दिये है धवन ने 49 रन और रोहिद शर्मा ने 54 रन बनाई थे रोहिद जब आउट हुए तब भारत का स्कोई 109 रन था और अभी भारत 121 रन पर 6 विकेट्स स्कोई है भारत की एसी हालत श्री लंका के बोल अकला धनन जैने के उन्होंने 5 ओवर में 5 विकेट्स भारत के उखाड़े एक समय पर भारत आसानी से मैच जिट सकता था लेकिन भारत को यहां से मैच जितना काफी मुश्किल है दोस्तों आपको क्या लगता है भारत का यह बुरा हाल में कौन जिम्मेदार है हमें को मांट्स में बताईए दोस्तों इस खबर में अभी इतना ही क्रिकेट से जोड़ी बाकी खबरे के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले